Question is a TV tower stand vertically of canal. एक TV tower है, थोड़ी देर के लिए इसको मैं TV tower मान सकता हूँ। Vertically bank of a canal, ये नहर इसके नीचे से बह रही है, इसको थोड़ी देर के लिए मैंने नहर मान लेते हैं, नहर के किनारे ये TV tower इस तरह से लगा हुआ है। From a point of other bank directly opposite of tower, ये नहर हो गई, ये नहर के किनारे जब व्यक्ति tower के टॉप को देखता है तो tower के टॉप का एंगल जो क्रिएट होता है वो 60 डिग्री का एंगल क्रिएट, ये इससे अवे 20 मीटर चला जाता है और इस पॉइंट पे आ जाता है। अब इस पॉइंट पे आने के बाद पॉइंट डी है, ये पॉइंट डी है, जब यहाँ से ये इस tower के सिरे को देख रहा है तो इसका जो एंगल बन रहा है वो 30 डिग्री का एंगल बन रहा है। ये तो हुआ प्रश्न में जो हमसे कहा गया, हमने उसको इस तरह से चित्र के रूप में समझ लिया। दो आकृतियां बन रही हैं, एक आकृति तो ये है परपेंडिकुलर, दोनों के लिए इक्वल होगा। हमें क्या निकालना है, हमें ये canal की एक तो चौड़ाई निकालनी है, ये नहर है, मान लेते हैं ये पॉइंट को मैंने बी मान लिया है और ये पॉइंट को सी मान लिया है, तो नहर की चौड़ाई कितनी होगी, बी सी इसकी नहर की चौड़ाई, tower की इस तरह से tower देख रहे हैं, tower की टोटल हाइट हमें इसमें फाइंड करनी है। आएगा बाहर की साइड वाला जो 30 का एंगल बना रहा है, मान लेते हैं इस पॉइंट को मैं डी में ले लेता हूं, ले लेते हैं 20 प्लस बी सी, ये इसका बेस का काम करेगा और हाइट इसमें इक्वल रहेगी। तो पूरा कैलकुलेशन को करने के लिए आइए चलते हैं अपने नोट पैड पर।
में जब इसके शिखर को देखा जाता है तो हमें नज़रें 60 के एंगल से उठानी पड़ती हैं और उसके बाद on the line joining the point of foot of the tower the top of the 30, इसके बाद जो है 20 metre away from the point, 20 metre यहाँ से अवे फ्रॉम द पॉइंट।
और आज कुछ
निर्माण दो तरह के समकोण त्रिभुज से मिलकर हैं। एक इसमें राइट एंगल ट्रायंगल है in triangle A B C, simple सी बात है, in right angle A B C, और दूसरा राइट एंगल ट्रायंगल है इसमें A B D, A B D है। तो मान लेते हैं ये इसका TV tower है और इसकी हाइट हमें पता नहीं है, तो ए बी एक टीवी का tower है, बी सी जो है नहर की चौड़ाई है।
तो इन ट्रायंगल, ट्रायंगल कौन से वाले ट्रायंगल में, पहले हम ए ए बी सी ले लेते हैं। Now in A B C में ले लिया टेन साठ, टेन सिक्सटी बराबर टेन में हो जाएगा परपेंडिकुलर बाई बेस, इसको हिंदी में कहा जाता है लंब बट्टा आधार। ए बी के बेस क्या है, नहर की चौड़ाई हो जाएगा A B upon B C. Table से देखते हैं तो टेन साठ का वैल्यू होता है root three equal to A B upon B C, अर्थात B C root three A B बराबर ए बी, इसलिए बी सी बराबर इक्वेशन मान सकते हैं, इक्वेशन वन इसको यहाँ पे हाईलाइट कर दे रहा हूँ अभी। Now in triangle A B D, A B D के लिए क्या आ जाएगा, ये पूरा है टेन थीटा, जैसे हमने टेन साठ निकाल किया था टेन साठ के लिए, ऐसे ही हम यहाँ पर इसके लिए कर लेते हैं टेन तीस डिग्री, टेन थीटा बराबर हो जाता है perpendicular by base, tan theta बराबर लंब बट्टा आधार कहते हैं हमसे। परपेंडिकुलर इसके लिए एक ही है, ये TV tower परपेंडिकुलर का काम कर रहा है, लेकिन यहाँ पर बेस क्या है, यहाँ पर बेस है बी डी, मैंने बी डी लिख दिया। अब मैं इसको और सिंप्लीफाई कर देता हूँ, यहीं पे कर लेते हैं हम इसको। ए बी की जगह पे आ गया ए बी, और बी डी को देखते हैं, बी डी की संरचना दो चीज़ों से मिलकर बनी है। एक है आता है बी सी, यहाँ से लेकर यहाँ तक की दूरी है नहर की चौड़ाई, और ये जो हमें दे रखा away from the point of 20 metre, C plus C D, C D. अब टेन थर्टी ए बी और बी सी का वैल्यू ये है A B upon root three, और ये है सी डी, सी डी हमें दे रखा अवे फ्रॉम द 20 मीटर, अवे फ्रॉम द 20 मीटर, तो 20 मीटर की जगह पे मैंने यहाँ पे 20 लिख लेता हूँ। 30 का वैल्यू आता है one upon root three equal to नीचे कर लेते हैं, ये आ जाएगा रूट थ्री इसका पूरे का एलसीएम के लिए, और यहाँ पे आ जाएगा A B plus A B, A B plus के लिए ये आ जाएगा बीस रूट तीन, बीस रूट तीन, रूट तीन। तो इसका क्या मतलब हुआ, इसका ये मतलब हुआ कि one upon root three A B, A B, A B, अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे इसको पलटा के लिख देते हैं रूट थ्री रूट थ्री, इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे अपॉन ए बी प्लस रूट तीन, बीस रूट तीन। ये इसको क्या करेंगे हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर लेंगे। इसको सॉल्व करने का ये एक तरीका होता है कि इसका इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाता है और इसका इसके साथ मल्टीप्लाई, इनका रूट तीन से होगा तो ये हो जाएगा तीन, ये आ जाएगा थ्री, और ए बी सिंपल है तो root three A B will be equal to three A B, ये हो जाएगा थ्री ए बी, ये हो गया ए बी, ए बी प्लस बीस रूट तीन, बीस रूट तीन, बीस रूट तीन। अब टू ए बी ये है, A B three A B minus A B minus A B बराबर है बीस रूट तीन, बीस रूट तीन। तीन में से एक घटा दिया तो ये हो जाएगा टू ए बी, टू बराबर हो रहा है बीस रूट तीन, दो ए बी बराबर बीस रूट तीन, देयरफॉर इसलिए ए बी बराबर विल बी बीस रूट तीन। ये यहाँ मल्टीप्लाई में है तो इधर आएगा तो ये डिवाइड में चला जाएगा, टू ने बीस को कैंसिल कर दिया है, ये आ गया टेन, ए बी बराबर टेन रूट तीन, और इसका यूनिट क्या आता है मीटर है भाई, जो है टेन रूट तीन। ये हमने the height of TV tower भाई इसमें वैल्यू पुट कर देंगे, इसीलिए मैंने हाईलाइट कर रखा। बी सी विल बी की जगह पे मैंने टेन रूट तीन लग देता हूँ अपॉन रूट तीन। अब रूट तीन ने रूट तीन को कैंसिल कर दिया, यह आ गया B C equal to ten, क्योंकि यहाँ पर सारी यूनिट जो है मीटर में दी हुई है, इसलिए नहर की चौड़ाई बी सी बराबर दस मीटर होगा, दस मीटर होगी, और height of the tower ten root तीन, रूट तीन रिक्वायर्ड आंसर। यह है some application of trigonometric exercise 9.1, exercise 9.1 का है। यहाँ पर question number, question number 11, question number 11 का यहाँ से 12.1, 9.1 का ये प्रश्न संख्या ग्यारह, 9.1 प्रश्न संख्या ग्यारह, और इसका हाइट जो है टेन रूट थ्री, तो आंसर हमारा वेरीफाई हो गया। इस ten metre, ten root three ये आ गया और टेन मीटर ये आ गया।
दोस्तों that's the end this episode. इसी के साथ आज का ये एपिसोड यहीं पर समाप्त होता है। अगर आपने चैनल पर पहली बार विजिट किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, साथ ही इस वीडियो का लिंक अपने मित्रों के साथ शेयर करें। इसी प्रकार के हेल्पफुल कंटेंट आपको इस चैनल पर प्रसारित किए जाते हैं। एजुकेशन से संबंधित कोई भी क्वेरी आपके मन में उठता है उसको आप मेरे WhatsApp channel M tech Mithilesh educational पर ड्रॉप कर सकते हैं। सेम टू सेम नाम से मेरा फेसबुक पेज है, यही वीडियो आप फेसबुक एप्लीकेशन पर भी देख सकते हैं, नाम भी सेम है। इसके अलावा अगर आप लोग घूमने फिरने के शौकीन हैं, डेली लाइफ रूटीन व्लॉग्स देखना चाहते हैं, भी अवेलेबल रहता हूँ। चैनल का नाम है मिथिलेश व्लॉग नैनीताल। आप उस पर जाकर यात्रा वृत्तांत संबंधी वीडियोस भी देख सकते हैं। Thanks for stay talent.